जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो मैं आपके लिए आज फिर से नए प्रैक्टिस सेट लेकर हाजिर हुए हैं, तो आप लोग का अभिनंदन है, बहुत स्वागत है। और साथियों देखिए, ये जितने सारे प्रश्न है अक्सर एग्जाम में पूछने की ज़्यादातर संभावनाएं है, क्योंकि अब जो होगा बिहार के जो शिक्षक बहाली प्रक्रिया है वह BPSC के द्वारा लिया जाएगा। तो ये सारे प्रश्न जो होंगे आपके लिए बहुत सहायता करेंगे। और आप इस चैनल पर विजिट किए हैं तो प्लीज़ साथियों इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और इसी तरह का वीडियो जो है आपको हमेशा इस चैनल पर मिलते रहेंगे। केवल पढ़ाई के ही वीडियो इस चैनल पर मिलेंगे। और आप लोग का स्नेह प्यार इस चैनल पर चाहिए तो आप लोग जरूर इस चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, बस आप ही की एक मेहरबानियां है। तो आ, आते हैं हम लोग अपने प्रश्न पर और अपने प्रश्न को देखते हैं कि प्रश्न संख्या वन जो है क्या कह रहा है। तो देखिए पहले नंबर प्रश्न पर देखिए, अगर साथियों आप लोग पीछे का लेक्चर को नहीं देख पाए तो उसका एक प्ले लिस्ट बना है, आप वहां से जाइए और उस प्ले लिस्ट में सारे वीडियो जो है पड़े हुए हैं, आप उसको जरूर देख लीजिए, वो भी बहुत आपके लिए सहायता करेगा, बहुत आवश्यक होगा और उसमें प्रश्नों को छाट छाट कर सेट किया गया है। तो देखिए यहाँ पे जो प्रश्न संख्या पहला है कि बिहार के पहले मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थे, तो प्रोफेसर जाबिर हुसैन, मोहम्मद हिदायतुल्ला खान, गुलाम सरवार और अब्दुल गफूर। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है कि अब्दुल गफूर जो है ये बिहार के पहले मुस्लिम जो है मुख्यमंत्री बने थे। कब बने थे तो इस चीज को भी डेट आप लोग को भी याद रखना होगा कि 2 जुलाई 1973, 2 जुलाई 1973 से 11 अप्रैल 1975 तक ये जो अब्दुल गफूर जो है ये बिहार के पहले मुस्लिम मुख्यमंत्री बने थे। कब? 2 जुलाई 1973 से लेकर 11 अप्रैल 1975 तक, मतलब देख ले देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं, अगला प्रश्न, दूसरे प्रश्न को देखिए। यहाँ पे जो दूसरा प्रश्न कह रहा है कि बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम कब लागू हुआ था। बहुत अच्छा प्रश्न है ये। तो यहाँ पे देख सकते हैं 1961, 1972, 1984 और 1992। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर जो सही हो रहा है, ए ऑप्शन सही हो रहा है 1961। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है कि बिहार पंचायत समिति और जिला परिषद अधिनियम 1961 में लागू हुआ था। इस चीज को जरूर आप याद कीजिएगा और सारे प्रश्नों को मैं बारीकी से आपको समझाते चलेंगे। इसके बाद देखिए प्रश्न संख्या तीसरा।
यहाँ पे जो तीसरा प्रश्न कर रहा है कि बिहार के दक्षिणी पठार का क्षेत्रफल कितना है? बिहार के दक्षिणी पठार का क्षेत्रफल कितना है? 1927 वर्ग किलोमीटर। देखिए साथियों, ये ये पीछे के लेक्चर में इस तरह के प्रश्नों को आया थे, प्रश्न जो आए थे तो मैंने दक्षिणी बिहार, उत्तरी बिहार और पश्चिमी बिहार के बारे में उसका क्षेत्रफल जरूर बताए थे। तो पीछे का लेक्चर आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, आप उस लेक्चर को जरूर देखिए। 1927 वर्ग किलोमीटर, 2127 वर्ग किलोमीटर, 2927 वर्ग किलोमीटर और 3127 वर्ग किलोमीटर। तो उनतीस सौ जो सत्ताईस ऑप्शन सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। दक्षिणी पठार का जो क्षेत्रफल है, बिहार के दक्षिणी पठार का क्षेत्रफल है 1927 वर्ग किलोमीटर है। आगे देखिए प्रश्न संख्या चौथा, यहाँ पे जो चौथा प्रश्न कर रहा है कि दियारा भूमि के बारे में कौन सा सही है? आसमान मैदान, जलोढ़ मैदान, बाढ़ प्रवण क्षेत्र के रूप में और सोमेश्वर का पहाड़ी क्षेत्र। तो दियारा भूमि के बारे में बताना है कि कौन सा यहाँ पे विकल्प जो है ये सही हो रहा है। तो ऑप्शन जो सी है ये दोस्तों ये सही हो रहा है, बाढ़ प्रवण क्षेत्र के रूप में, क्योंकि जो दियारा जो है ये दियारा भूमि, दियारा जो है एक स्थानीय जो है शब्दावली है जो भोजपुरी भाषा के क्षेत्र के अंतर्गत आता है और ये नदी के बाढ़ मैदान में एक स्थित जो है स्थल रूप के रूप में, स्थल रूप के इसका इसके इस्तेमाल किया जाता है दियारा भूमि का, ठीक है। और यह निर्मित जो है बाढ़ का मैदान क्षेत्र है, तो दियारा भूमि जरूर आप इस चीज को याद कीजिएगा, ये स्थानीय स्थानीय शब्दावली है। इसके बाद देखिए पांच प्रश्न पे आते हैं। पांच जो प्रश्न करे है कि बिहार के मैदान का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो 90,150 वर्ग किलोमीटर, 90,650 वर्ग किलोमीटर, 91,150 वर्ग किलोमीटर और 91,650 वर्ग किलोमीटर। तो जो ऑप्शन बी हो रहा है यहाँ पे सही हो रहा है 90,650 वर्ग किलोमीटर। बिहार के मैदान का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो 90,650 वर्ग किलोमीटर। इसके बाद देखिए छह नंबर प्रश्न पे, यहाँ पे जो छह नंबर प्रश्न कर रहा है कि बिहार में सर्वाधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो लाल मिट्टी, बल सुंदरी मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी और इनमें से कोई नहीं। तो अधिकतर मात्रा में जो बिहार में मिट्टी पाई जाती है वह होती है जलोढ़ मिट्टी। ऑप्शन जो यहाँ पे विकल्प जो हो रहा है सी ऑप्शन सही हो रहा है, क्योंकि सर्वाधिक मात्रा में बिहार में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। इसके बाद देखिए प्रश्न आते हैं सात नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे जो प्रश्न संख्या सात पूछ रहा है कि बिहार के किस जिले में बॉक्साइट पाया जाता है, मतलब बॉक्साइट जो एल्युमिनियम का अयस्क होता है, इस चीज को भी आपको ध्यान देना होगा। ये किसका है, तो एल्यूमिनियम, एल्युमिनियम का अयस्क है। ये बॉक्साइट किससे प्राप्त हुआ है? तो एल्युमिनियम से प्राप्त हुआ है। तो एल्युमिनियम का जो है ये अयस्क है बॉक्साइट। तो यही पूछा गया है कि बिहार के किस जिले में बॉक्साइट पाया जाता है? पूर्णिया जिले में, किशनगंज जिले में, दरभंगा जिले में कि मुंगेर जिले में? तो आप लोग को याद करना होगा, डी ऑप्शन सही हो रहा है, मुंगेर जिले में। बिहार के मुंगेर जिले में बॉक्साइट पाया जाता है। ओके, डी ऑप्शन सही हो गया। इसके बाद देखिए प्रश्न संख्या आठ। यहाँ पे जो प्रश्न आठ का है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की बिहार शाखा की स्थापना कब हुई थी? बहुत अच्छा प्रश्न है। फॉरवर्ड ब्लॉक की बिहार शाखा की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ चालीस में, ये उन्नीस सौ चौवालीस में कि उन्नीस सौ सैंतालीस में? तो ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो रहा है ये बी ऑप्शन सही हो रहा है कि उन्नीस सौ चालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की जो बिहार शाखा है इसकी स्थापना उन्नीस सौ चालीस में हुई थी। आगे देखिए प्रश्न आते हैं प्रश्न संख्या नौ। यहाँ पे जो प्रश्न नौ का है कि किस मुख्यमंत्री का कार्यकाल बिहार में सबसे लंबा रहा है? बहुत अच्छा ये भी प्रश्न है और इसके भी बारे में जानकारी रखना बहुत जरूरी है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि बिहार में सबसे लंबा जो आ, मतलब लंबे समय तक या लंबे अवधि तक मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो श्री कृष्ण सिंह, लालू प्रसाद यादव, कर्पूरी ठाकुर और जगन्नाथ मिश्र, ये सारे जो है मुख्यमंत्री बने हुए हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ये सही हो रहा है श्री कृष्ण सिंह, क्योंकि जो पूछा गया है कि बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं ये सबसे ज्यादा जो है इनका कार्यकाल जो है बिहार में रहा है, क्योंकि भारत के अखंड बिहार राज्य के जो प्रधानमंत्री एवं प्रथम मुख्यमंत्री कब थे? तो उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ इकसठ थे और बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में इनका कार्यकाल जो है सर्वाधिक रहा है। ये, ये, ये जो है प्रधानमंत्री भी हैं और मुख्यमंत्री बने थे श्री कृष्ण थे, श्री कृष्ण सिंह। आगे देखिए प्रश्न आते हैं दस। यहाँ पे जो दस प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में कौन बिहार विधान परिषद के दो बार अध्यक्ष रहे हैं? तो राम गोविंद सिंह, उमेश्वर प्रसाद सिंह, अरुण कुमार और डॉक्टर पृथ्वी चंद्र। तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है राम गोविंद सिंह। पूछा गया है कि बिहार परिषद के दो बार जो अध्यक्ष रहे हैं वह है राम गोविंद सिंह। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे देखिए प्रश्न ग्यारह। ग्यारह जो प्रश्न है यहाँ पे कि पटना उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? पटना उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Sir Thomas Frederick, sir Courtenay Tatel, sir Edward Maynard और सर रॉबर्ट रिबटन।
तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है सर एडवर्ड मेनार्ड, ये बिल्कुल सही हो रहा है क्योंकि पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य जो न्यायाधीश थे वह थे सर एडवर्ड मेनार्ड। ओके, आगे थे, आगे देखिए प्रश्न आते हैं बारह। जो बारह प्रश्न है कि यहाँ पे अल्पसंख्यक आयोग को संवैधानिक अधिकार सर्वप्रथम किस राज्य में मिले हैं? अल्पसंख्यक आयोग को संवैधानिक अधिकार सर्वप्रथम किस राज्य में मिले हैं? उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार और सिक्किम। तो जरूर ये आपको आ जाएगा दिमाग में कि हम लोग बिहार के जीके, बिहार की चर्चा हो रही है क्लास में, तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा, बिहार होगा, क्योंकि अल्पसंख्यक आयोग को संवैधानिक अधिकार सर्वप्रथम बिहार में मिले हैं। ओके, इसके बाद देखिए प्रश्न आते हैं तेरह। तेरह जो प्रश्न यहाँ पे है कि पश्चिमी चंपारण जिले का मुख्यालय कहाँ पे है? तो मोतिहारी, बेतिया, हाजीपुर की आरा। तो पश्चिमी चंपारण जिले का जो मुख्यालय है बेतिया में है। पश्चिमी चंपारण जिले का मुख्यालय कहाँ पे है? तो बेतिया में है। इसके बाद देखिए चौदह प्रश्न, चौदह जो प्रश्न यहाँ पे कर रहा है कि बिहार के किस जिले में अभ्रक मिट्टी पाई जाती है? बिहार के किस जिले में अभ्रक मिट्टी पाई जाती है? तो यहाँ पे दिया है ए ऑप्शन में बांका, पूर्णिया, नवादा और यहाँ पे डी में दिया है बक्सर। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है कि नवादा जो जिला है बिहार का, यहाँ पे अभ्रक मिट्टी जो है सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं पंद्रह। यहाँ पे जो पंद्रह प्रश्न कर रहा है कि चूना जो है किस मिट्टी में बहुतायत में है? चूना जो है किस मिट्टी में बहुत ज्यादा मात्रा में है? भांगर मिट्टी में, ताल मिट्टी में, दलदली मिट्टी में कि बल सुंदरी मिट्टी में? तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है कि बल सुंदरी जो मिट्टी है इसमें चूना जो है बल सुंदरी मिट्टी में बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं सोलह। यहाँ पे जो सोलह प्रश्न कर रहा है कि बिहार के किन जिलों में ताल मिट्टी प्रचुरता मात्रा में पाई जाती है? बिहार का वह कौन कौन सा जिला है जहां पे ताल मिट्टी जो है सबसे प्रचुरता मात्रा में पाई जाती है? पटना, मुंगेर, भागलपुर। बी कह रहा है कि गया, औरंगाबाद, नवादा। सी विकल्प कह रहा है कि सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर और डी कह रहा है कैमूर, रोहतास और बक्सर। तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है कि पटना, मुंगेर और भागलपुर जो ताल मिट्टी है पटना, मुंगेर, भागलपुर में प्रचुरता मात्रा में पाई जाती है। सत्रह प्रश्न को देखिए, सत्रह जो प्रश्न यहाँ पे कर है कि बिहार का मुख्य तेल शोधक कारखाना कहाँ है? तो धनबाद में, बरौनी में, हथुआ में कि मोकामा में? तो ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है कि बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, क्योंकि बिहार का मुख्य तेल शोधक जो कारखाना है वह बरौनी में है, जो सोवियत किसके किसके अकॉर्डिंग यह शुरू हुआ था? तो सोवियत संघ, सोवियत संघ की मदद से, सोवियत संघ की मदद से इसको शुरू किया गया था। ओके, इसको जरूर याद कीजिएगा। किसकी मदद से बिहार में तेल शोधक कारखाना को शुरू किया गया था? तो सोवियत संघ की मदद से बरौनी जिला है, यहाँ पे जो बरौनी है यहाँ पे तेल शोधक कारखाना को शुरू किया गया था। अठारह प्रश्नों को देखिए। अठारह जो प्रश्न है कि बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर, उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ और उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर जो सही हो रहा है ए उनतीस, ए ऑप्शन सही हो रहा है उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ को। उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ को यहाँ पे जो है बिहार में पहली बार राष्ट्रपति, राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। उस समय ये भी याद रखना होगा कि बिहार के मुख्यमंत्री कौन थे। उस समय जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था तो उस समय बिहार के मुख्यमंत्री कौन थे? तो भोला, इस चीज को याद करना होगा, भोला पावन, माफ कीजिएगा, भोला पवन शास्त्री थे। यहां से भी प्रश्न बन गया, तो इस समय आप लोग जरूर याद करना होगा। बिहार में पहली बार जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था उनतीस जून उन्नीस सौ अड़सठ को, और उस समय जो मुख्यमंत्री थे भोला पवन शास्त्री थे। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं उन्नीस। आप लोग साथियों क्लास के लिंक को शेयर कर दीजिएगा, आप लोग का सपोर्ट ही हमारा प्यार है, आप लोग का ही प्यार है, स्नेह प्यार है बना रहे, तो आप लोग जरूर सपोर्ट कीजिएगा इस चैनल को। आप लोग मेरे एक परिवार की भांति हैं। उन्नीस प्रश्न को देखिए, प्रश्न उन्नीस का है, निम्नलिखित में कौन सी नदी उसका उत्पत्ति स्थान गलत है? कौन सी नदी है और उसका उत्पत्ति स्थान जहां से उत्पन्न होता है, ये बताना है कि कौन सा गलत हो रहा है। तो ए ऑप्शन का है कि सोन नदी जो है अमरकंटक से निकलती है, जो मध्य प्रदेश। तो इस अमरकंटक के बारे में कल पिछली की क्लास में मैंने सही अच्छे तरीका से विश्लेषण किए थे, आप लोग को बताए थे। बी करे कि बागमती नदी ये महाभारत श्रेणी जो नेपाल है। सी करे कि बूढ़ी गंडक नदी सप्तकौशिकी जो नेपाल में है। डी करे कि सरजू जिसको हम घाघरा नदी से जानते हैं यह नापा नेपाल में है। तो यहाँ पे कौन सा गलत हो रहा है? तो सी ऑप्शन यहाँ पे गलत हो रहा है, जो बूढ़ी गंडक नदी है यह सप्तकौशिकी, इसका उत्पत्ति स्थल जो है ये नहीं माना जाता है, क्योंकि बूढ़ी गंडक जो नदी है हाँ नेपाल जो यहाँ पे ये गलत हो रहा है, क्योंकि बूढ़ी गंडक नदी जो है यह बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में चौ चौतरवा चौरी से निकलती है। कहाँ से निकलती है? तो इस चीज को भी जरूर याद करना होगा आप सभी साथियों का। चौतरवा चौरी से निकलती है। कहाँ से निकलती है बूढ़ी गंडक? तो ये पश्चिमी बिहार का एक जिला है पश्चिमी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, वहां से ये निकलती है चौतरवा चौरी से। आगे देखिए प्रश्न आते हैं बीस नंबर। बीस नंबर जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि सरजू नदी बिहार में किसमें मिल जाती है? दामोदर नदी में, सोन नदी में, गंडक नदी में कि गंगा नदी में? सरजू नदी जो है अब यहाँ पे डी ऑप्शन सही है, गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। ओके, सरजू नदी बिहार में गंगा नदी में मिल जाती है। आगे देखिए प्रश्न इक्कीस। इक्कीस जो प्रश्न है कि बिहार में सर्वाधिक जलोढ़ मिट्टी किस क्षेत्र में है? दक्षिण गंग दक्षिण गंगा के मैदान में, उत्तरी गंगा के मैदान में, छोटा नागपुर पठार, और यहाँ पे डी दिया है ऑप्शन उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे ऑप्शन आप लोग देख लिए होंगे उपयुक्त सभी, तो आप लोग के ध्यान में गया होगा कि हम क्या उपयुक्त सभी कर सकते हैं, तो नहीं, कभी कभार यहाँ पे जो होता है गलत भी हो जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो रहा है, उत्तरी गंगा के मैदान। बिहार में उत्तरी गंगा के मैदान में सर्वाधिक जो है जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, उत्तरी गंगा के मैदान में। आगे देखिए प्रश्न आते हैं बाईस। यहाँ पे जो बाईस नंबर प्रश्न कर है कि चूना जो है किस मिट्टी में बहुतायत में है, मतलब बहुत मात्रा में है, भांगर मिट्टी में, ताल मिट्टी में, दलदली मिट्टी में कि बल सुंदरी मिट्टी में। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो रहा है, बल सुंदरी मिट्टी में है। चूना बहुत ज्यादा मात्रा में बल सुंदरी मिट्टी में पाया जाता है। इसके बाद देखिए प्रश्न आया है तेईस। तेईस प्रश्न करे कि बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले का है? तो पटना का, दरभंगा का, सुपौल का कि पूर्णिया का? तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, पटना जो जिला है ये इसका जनसंख्या घनत्व है जो सबसे ज्यादा है। कितना है तो, है तो सबसे ज्यादा है। ओके, कितना है तो 1823 है। जनसंख्या घनत्व कितना है तो 1823 है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं 24 प्रश्न। 24 प्रश्नों को एक बार ध्यान से देखिए। 24 जो प्रश्न कर रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की ग्रामीण जनसंख्या क्या है। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या जो है ग्रामीण जनसंख्या क्या है। तो ए ऑप्शन में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 8 करोड़ होना चाहिए। देखिए साथियों इस तरह लिखना चाहिए, यहाँ पे टाइप करने में मिस्टेक हो गया है। आठ करोड़ तेईस लाख इकतालीस हजार दो सौ छब्बीस होना चाहिए, इस तरह होना चाहिए। तो चलिए ठीक है, तो यहाँ पे दिया है सात करोड़ बाईस लाख इक्कीस हजार चार सौ छत्तीस, पांच करोड़ ग्यारह लाख इक्कीस हजार चार सौ छत्तीस और नौ करोड़ तेईस लाख इकतालीस हजार चार सौ छत्तीस। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, नौ करोड़ तेईस लाख इकतालीस हजार चार सौ छत्तीस। दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जो बिहार की जनसंख्या है नौ करोड़ तेईस लाख इकतालीस हजार चार सौ छत्तीस है, जो कुल जनसंख्या का अट्ठासी पॉइंट इकहत्तर परसेंट हो रहा है, अट्ठासी पॉइंट इकहत्तर प्रतिशत हो रहा है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं पच्चीस। यहाँ पे जो पच्चीस प्रश्न कर रहा है कि बिहार के किस जिले में फायर क्ले, जिसको हम आग मिट्टी कहते हैं, वह पाई जाती है? मुंगेर में, पटना में, रोहतास में कि किशनगंज में? तो ऑप्शन यहाँ, यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो रहा है। फायर क्ले जिसको हम आग मिट्टी कहते हैं, यह बिहार के मुंगेर जिले में पाई जाती है और इस मिट्टी का जो सबसे ज्यादा प्रयोग होता है वह बर्तन बनाने में होता है। इस मिट्टी का जो सबसे ज्यादा प्रयोग होता है वह कब, क्या, किस में होता है? तो ज्यादातर मात्रा में बर्तन बनाने में होता है। इसके बाद देखिए छब्बीस प्रश्न। छब्बीस जो प्रश्न कर रहा है कि फिलहाल बिहार में चीनी मिलों की संख्या कितनी है? बाईस, तेईस, अट्ठाईस और छाछठ। तो फिलहाल में अगर बात किया जाए तो चीनो मिलों की, चीनी मिलों की संख्या जो है अट्ठाईस है। बिहार में चीनो, चीनी मिलों की संख्या कितना है फिलहाल में? तो अट्ठाईस है। इसके बाद देखिए सत्ताईस प्रश्न। सत्ताईस जो प्रश्न है कि बिहार में ऊनी कालीन जो वस्त्र होते हैं कहाँ पाई जाती है? दरभंगा में, दाऊदनगर में, मुंगेर में कि मोतिहारी में? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है, दाऊदनगर में ऊनी कालीन जो है दाऊदनगर में बनाई जाती है। इसके बाद देखिए अट्ठाईस प्रश्न। अट्ठाईस जो प्रश्न है कि बिहार के आरा जिले में कुंवर सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुआ था, जिसको हम वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, जो आरा में स्थित है, स्थापित किया गया है, तो उस, उसकी स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर कि उन्नीस सौ बानवे? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो रहा है उन्नीस सौ बानवे। बिहार के आरा जिले में जो वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय है इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में किया गया था। उनतीस प्रश्नों को देखिए। उनतीस जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि बिहार में जिला प्राथमिक शिक्षा प्रोग्राम को कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था के द्वारा मदद मिल रही है, मदद कर रही है, कौन सी संस्था है? तो सार्वजनिक शिक्षा निर्देशालय, यहाँ पे ऐसे होगा, बिहार शिक्षा निर्देशालय, यूनिसेफ और यूनेस्को। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है ये सही हो रहा है, यूनिसेफ। यूनिसेफ के द्वारा जो है बिहार के जिला जो है प्राथमिक शिक्षा प्रोग्राम जो है को यूनिसेफ क्या कर रहा है, मदद कर रहा है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं तीस। यहाँ पे जो तीस प्रश्न कर रहा है कि अन्य राज्यों की तुलना में पुरुष साक्षरता में बिहार का कौन सा स्थान है। प्रश्न जो है हम पीछे के लेक्चर में यह प्रश्न करा चुके थे, प्रश्न कराए नहीं है लेकिन इसके बारे में जरूर आप लोग को बताए थे। पैंतीसवां, छत्तीसवां, बाईसवां की अट्ठाईसवां। तो यहाँ पे जो है छत्तीसवां स्थान जो है यह सही हो रहा है। अन्य राज्यों की तुलना अगर हम करें तो बिहार में पुरुष साक्षरता दर कितना है, तो छत्तीसवां स्थान है पुरुष का। ओके, इसके बाद देखिए इकतीस प्रश्न, इकतीस जो प्रश्न है कि बिहार में ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन की स्थापना कब हुई है? 1945, 1948, उन्नीस सौ सत्तावन की उन्नीस सौ सड़सठ। ऑल इंडिया रेडियो, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो रहा है। बिहार में ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन की स्थापना 1948 में हुई थी। इसके बाद देखिए बत्तीस प्रश्न, बत्तीस जो प्रश्न है कि बिहार के पटना केंद्र के अखिल भारतीय रेडियो स्टेशन के पहले निर्देशक कौन थे? तो यहाँ पे रामानुज प्रसाद सिंह, राम रेणु गुप्त, श्री बल सीताराम माधेपुरा, कृष्ण कुमार भार्गव। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो रहा है, श्री बल सीताराम माधेपुरा। ये जो है बिहार के पटना केंद्र के अखिल भारतीय रेडियो स्टेशन के पहले निर्देशक थे श्री बल सीताराम माधेपुरा। आगे देखिए प्रश्न तैतीस, तैतीस जो प्रश्न है कि बिहार के किस शहर में एयर स्टेशन जो है नहीं है? पटना, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया और किशनगंज। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो रहा है, किशनगंज जो जिला है यहाँ पे एयर स्टेशन जो है नहीं है, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं चौंतीस। चौंतीस प्रश्न अच्छा है जो हर साल मनाया जाता है, मकर संक्रांति कब मनाई जाती है? तो ये तो खैर आपको बहुत अच्छे तरीका से पता होगा, चौदह जनवरी को मकर संक्रांति मनाई जाती है। पैंतीस प्रश्नों को देखिए, पैंतीस जो प्रश्न है कि भद्रपद महीने के अश्विन कृष्ण पक्ष की एकादशी के शुक्ल पक्ष से कौन सा त्योहार मनाया जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो इंद्र पूजा, छठ पूजा, चित्रगुप्त पूजन और यहाँ पे दिया है गोवर्धन पूजा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ये सही हो रहा है, भद्रपद महीने के अश्विन कृष्ण पक्ष के एकादशी की जो शुक्ल पक्ष होती है यहाँ पे इंद्र पूज, इंद्र पूजा जो इंद्र जी की पूजा होती है इस त्योहार को मनाया जाता है। तो साथियों आज की क्लास में हम 35 प्रश्नों को लिए थे, तो ये क्लास आपको कैसा लगा आप जरूर कमेंट कीजिएगा और इस चैनल पर विजिट किए हैं तो आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। ये चैनल जो है आपको बहुत सारी हेल्प करेगा, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको देगा देगा और आपको डेली मॉक टेस्ट भी आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस चैनल पर बने रहें एक परिवार की भांति। तो हम लोग आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। तो सभी साथियों को थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो आप सभी साथियों को पता होगा कि ये जो गेन जेड लर्निंग जो प्लेटफॉर्म है इस पे बहुत सारे प्रश्नों को कराया जाता है, बहुत सारे एग्जाम की तैयारी भी कराई जाती है। तो अभी बिहार में बिहार शिक्षक बहाली की जो सेवन फेज की जो प्रक्रिया चल रही है उसी से संबंधित हम लोग प्रश्नों को करेंगे विगत वर्षों के परीक्षाओं से पूछे गए प्रश्नों पर आधारित आज की जो प्रश्नों को हम लोग करेंगे। और हम लोग जो नए पैटर्न है इस पर हम लोग प्रश्नों को भी करेंगे। बहुत प्रश्न जो होंगे मुख्यतः बहुत लाभदायक होंगे आपके लिए। तो एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित प्रश्नों को लिए हैं। तो देखिए प्रश्न संख्या वन पे आते हैं। आपको विस्तार पूर्वक भी अच्छे तरीका से समझाएंगे, फिगर के भी माध्यम से आपको भी बताएंगे। तो देखिए यहाँ पे जो प्रश्न पहला करे कि बिहार में गंगा नदी में मिलने वाली सोन नदी का उद्गम स्थल कौन सा है। अब विकल्प देख लीजिए, हजारीबाग का पठार, इसके बाद पलामू का पठार, मालवा का पठार और अमरकंटक का पठार। तो इसमें से जो विकल्प जो सही हो रहा है ऑप्शन डी जो है ये सही हो रहा है। अमरकंटक का जो पठार है ये बिहार में गंगा नदी में मिलने वाली सोन नदी का उद्गम स्थल माना जाता है। और ये जो ये कहाँ से उत्पन्न होती है अमरकंटक का, अमरकंटक जो है ये मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले से, ये मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले से अमरकंटक के पास उत्पन्न होती है। और ये विंध्याचल पहाड़ियों में नर्मदा नदी के जो स्रोत स्थल है वहां पे ये पूर्व में स्थित है। और ये जो है उत्तर प्रदेश, झारखंड राज्य से गुजरते हुए बिहार के पटना जिले में और आते समय यह गंगा नदी में विलय हो जाती है। तो ये ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो रहा है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं दो नंबर। यहाँ पे जो दो नंबर प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन बिहार का शोक के रूप में कुख्यात है? गंडक, सोन, कोसी और गंगा। या तो सीधा सीधा हम बोल सकते हैं कि बिहार का शोक नदी किसे कहा जाता है? तो बिहार का शोक नदी जो है कोसी को कहा जाता है। ऑप्शन सी जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं शोक नदी है, ये बिहार का है। ओके, आगे देखिए प्रश्न संख्या आते हैं तीन। यहाँ पे जो तीन नंबर जो प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित देशांतर रेखाओं में से कौन सी बिहार से होकर गुजरती है? कौन सी जो इसमें से देशांतर रेखा है, देख सकते हैं ये जो है देशांतर रेखा है, ये जो है कौन सी जो है मतलब बिहार से होकर कितने डिग्री पर गुजरती है? साढ़े बयासी मतलब बयासी दशमलव पांच डिग्री, छियासी डिग्री, नवासी डिग्री और इक्यासी डिग्री। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ये सही हो रहा है, छियासी डिग्री पर देशांतर रेखाएं जो है यह बिहार से होकर गुजरती है। देख सकते हैं यहाँ पे ये अक्षांश रेखाएं हो गया और नीचे जो हो गया देशांतर रेखाएं हो गया। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं चार नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे जो चार प्रश्न कर है कि बिहार में सोना कहाँ पे मिलता है? बिहार में सोना किस जिले में मिलता है? गया जिले में, आरा जिले में, जमुई जिले में और पटना जिले में। तो बिहार में जो सोना मिलता है ऑप्शन जो सी है इसमें सही हो रहा है, जमुई जिले में जो है बिहार जमुई जिले में सोना जो है अधिक मात्रा में मिलता है। तो ये देख सकते हैं ये सोना है।
इसके बारे में मैं कुछ आप लोग को बता देते हैं कि बिहार में देश का जो सबसे बड़ा सोना का भंडार है तो वह जिला कौन सा है? सम-, जमुई जिला है। ओके, हाँ ठीक है, जमुई जो है देश का सबसे बड़ा स्वर्ण, स्वर्ण भंडार माना जाता है। आगे देखिए प्रश्न संख्या पांच, यहाँ पे जो पांच नंबर प्रश्न का रहा है कि बिहार में रेल कोच फैक्ट्री का केंद्र कहाँ पे है? बरौनी में है, मोकामा में है, जमुई में है और किशनगंज में है। तो बिहार में जो रेल कोच फैक्ट्री का जो केंद्र है वह ऑप्शन जो सही होगा बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, मोकामा में है। और बिहार राज्य के पटना जिले में स्थित एक क्या एक नगर है, वह कौन सा है? मोकामा। तो वहां पे वहां पर ही यह रेल कोच फैक्ट्री का केंद्र है मोकामा में। ओके, इसके बाद देखिए प्रश्न आते हैं छह नंबर। छह जो प्रश्न यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित स्थानों में से कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग, राजमार्ग दिया गया है तीस से जुड़ा हुआ है? पटना, हाजीपुर, छपरा, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, बख्तियारपुर, पटना आरा और मोकामा मुंगेर। तो एनएच कितना कह रहा है? एनएच तीस कह रहा है। एनएच तीस जो है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है? तो ऑप्शन यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, बख्तियारपुर, पटना और आरा, ये जो है एनएच तीस से जुड़ा हुआ है। और इस चीज को भी आप जरूर ध्यान रखिएगा कि बिहार में सबसे लंबा एनएच कौन सा है। तो बिहार में जो राष्ट्रीय राजमार्ग एनएच कितना है? एनएच इकतीस है। एनएच कितना है? सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग जो है एनएच इकतीस है। और राष्ट्रीय जो सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एनएच तेरह अड़तीस जो है, तेरह अड़तीस नहीं तेरह बी होगा, एक सौ तैंतीस बी, ये जो है सबसे छोटा है और ये जो है सबसे बड़ा है। ये बड़ा है एनएच और ये क्या है? ये छोटा है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं सात नंबर प्रश्न पे। यहाँ पे जो सात प्रश्न कर रहा है कि सोमेश्वर श्रेणी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों में से किसका एक भाग है? तो सतपुड़ा श्रेणी, विंध्याचल श्रेणी, पूर्वी घाट और शिवालिका श्रेणी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन ये सही हो रहा है, शिवालिका श्रेणी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, क्योंकि शिवालिका की पर्वत श्रेणियों में में प्रदेश के सोमेश्वर का जो स्थान है, सोमेश्वर श्रेणी का जो स्थान है वह सबसे ऊपर होता है और ये राज्य का सर्वोच्च पर्वत शिखर भी माना जाता है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं आठ। आठ जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि बिहार की भूमि निम्नलिखित में से किस नदी प्रणाली से अपवाहित है? तो यहाँ पे ए में दिया है महानदी, गंगा, यमुना और डी में दिया है गोदावरी।
तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन हो रहा है ये सही हो रहा है, गंगा नदी। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ये सही है, क्योंकि गंगा नदी जो है बिहार के अफवाह, बिहार के अपवाह, अपवाह तंत्र का एक मुख्य आधार माना जाता है। और गंगोत्री जो है, गंगा का उद्गम स्थल कौन सा है? गंगोत्री है, जो हरिद्वार के पास समतल भूमि पर बहना आरंभ करती है और चौसा के निकट जो है यह बिहार के मैदान में प्रवेश करते हुए दो भागों में बट जाती है और बंगाल में यह प्रवेश करती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है। इसके बाद देखिए प्रश्न संख्या जो है नौ, यहाँ पे जो प्रश्न नौ करे कि बिहार में बलसुंदरी, ताल, करैल एवं बलथर निम्नलिखित में से किसके लिए प्रयुक्त होते हैं? कृषि के लिए, फसल के लिए, मिट्टी के लिए कि प्राकृतिक वनस्पति के लिए? तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी हो रहा है ये सही हो रहा है, मिट्टी के लिए प्रयुक्त होते हैं। जो यहाँ पे बलसुंदरी है, इसके बाद ताल हुआ, करैल हुआ और बलथर हुआ, ये चारों जो हैं ये मिट्टी के लिए प्रयुक्त होते हैं। आगे देखिए प्रश्न दस, यहाँ पे जो प्रश्न संख्या दस का है कि बिहार का कौन सा जिला सर्वाधिक वना वनाच्छिद है, वना वन आच्छादित है? तो यहाँ पे नवादा, मुंगेर, पश्चिमी चंपारण और कैमूर। बहुत अच्छा ये प्रश्न है। तो बिहार में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले, यहाँ पे डायरेक्ट मैं आप लोग को आंसर बताते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, क्योंकि बिहार में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले जिले कौन कौन से हैं? तो एक कैमूर है और दूसरा नंबर पर है पश्चिमी चंपारण। तो कैमूर और पश्चिमी चंपारण दोनों ऑप्शन में दिया गया है। तो अगर आपको अगर एग्जाम में दोनों मिल जाए तो आप दोनों को ही टिक कीजिएगा, क्योंकि बिहार में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले दो जिले हैं, वह उसका नाम है पश्चिमी चंपारण और दूसरा है कैमूर। और न्यूनतम वन क्षेत्र वाले कौन से जिले हैं, न्यूनतम वन क्षेत्र वाले कौन से जिले हैं, इसको भी आपको जरूर याद करना होगा। एक जो पहला है शिवहर है, एक पहला जो है वह शिवहर है और दूसरा जो है शेखपुरा है। दूसरा कौन सा है? तो दूसरा शेखपुरा है। तो ये न्यूनतम वन क्षेत्र वाले जो है और ये जो है सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले जिले हैं पश्चिमी चंपारण और कैमूर। ओके, आगे देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह, बहुत अच्छा प्रश्न है। ग्यारह जो प्रश्न है कि कहलगांव, कांटी, बाढ़ एवं नबीनगर निम्नलिखित में से किसके केंद्र है? कोयला खनन के लिए, पर्यटन, ताप विद्युतीय शक्ति और सूती वस्त्र उद्योग। आप यहाँ पे डायग्राम, यहाँ पे फिगर में देखकर जरूर समझ गए होंगे कि यहाँ पे जो सी ऑप्शन हो रहा है ये सही हो रहा है, ताप विद्युतीय शक्ति के लिए ये जो है केंद्र है, कहलगांव, कांटी, बाढ़ और नबीनगर। ओके, क्योंकि एनटीपीसी जो है कहलगांव, जिसको हम सुपर थर्मल पावर स्टेशन कहते हैं, जो ये कहाँ पे स्थित है? तो ये भागलपुर जिला में स्थित है। कहाँ पे स्थित है साथियों? तो ये भागलपुर जिला के कहलगांव में स्थित है। ओके, इतना समझ में आ गया आप लोग को। आगे देखिए प्रश्न संख्या आते हैं बारह।
बारह जो प्रश्न कर है कि बिहार में निम्नलिखित में से कौन वस्त्र उद्योग का केंद्र है? गया, भागलपुर, मुंगेर और पूर्वी चंपारण। तो इसमें वस्त्र उद्योग के लिए पूछा गया है, तो इसमें से जो बी ऑप्शन हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। भागलपुर जो जिला है यह रेशमी कपड़ा का उत्पादक केंद्र माना जाता है। इसके बाद देखिए प्रश्न देखते हैं, देखते हैं तेरह नंबर प्रश्न पर। तेरह जो प्रश्न कर रहा है कि वे नदियां जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सीमा रेखा बनाती है वह कौन कौन सी नदियां हैं? बूढ़ी गंडक, इसके बाद सोन और बागमती। बी में कह रहे हैं कि बूढ़ी गंडक, कोसी और गंगा। सी में कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। और डी कह रहा है कि उत्तरी कोयला, उत्तरी कोयल, अजय और पुनपुन। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, कर्मनाशा, गंडक और घाघरा जो है ये बिल्कुल यहाँ पे सही हो रहा है, क्योंकि इस क्षेत्र में गंगा है, गंडक है, घाघरा है और कर्मनाशा नदी बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा का निर्धारण करती है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। आगे देखिए प्रश्न संख्या चौदह। यहाँ पे जो चौदह प्रश्न करे कि भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक पायराइट उत्पादन करता है? तो मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा और जम्मू कश्मीर। तो इसमें से जो सबसे ज्यादा पायराइट उत्पादन करने वाला जो राज्य है यहाँ पे बिहार है। ऑप्शन यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो रहा है, क्योंकि बिहार देश जो बिहार है यह देश के पायराइट संसाधनों का प्रधान धारक और पंचानवे प्रतिशत, इस चीज को भी याद करना होगा, पंचानवे प्रतिशत संसाधन रखता है। तो ऑप्शन बी सही हो रहा है। आगे पंद्रह प्रश्न को देखिए। पंद्रह प्रश्न कर रहे कि बिहार एवं उत्तर प्रदेश की संयुक्त सिंचाई परियोजना इसमें से कौन सा है? दामोदर वैली परियोजना, कोसी परियोजना, बरनार परियोजना और गंडक परियोजना। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, गंडक जो परियोजना है यहाँ पे ये जो है बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त सिंचाई परियोजना मानी जाती है। और जो गंडक परियोजना है बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल की, नेपाल की भी संयुक्त परियोजना है, इसको भी आप जरूर ध्यान दीजिएगा, ने, नेपाल की भी है। ओके, इसके बाद देखिए प्रश्न आते हैं सोलह। सोलह जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि पूर्वी मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पटना में, हाजीपुर में, मुजफ्फरपुर और कटिहार। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है कि पूर्वी मध्य रेलवे का जो मुख्यालय है वह कहाँ पे स्थित है? तो हाजीपुर में स्थित है, हाजीपुर में स्थित है। आगे देखिए सत्रह प्रश्न है कि बेलसार जल विद्युत परियोजना कहाँ पे स्थित है? रोहतास में, गया, औरंगाबाद और अरवल। तो यहाँ पे डी ऑप्शन ये सही हो रहा है, अरवल जो जिला है यहाँ पे बेलसार जल विद्युत परियोजना क्या है, स्थित है। अरवल जिले का जो क्षेत्रफल है कितना है? तो 638 वर्ग किलोमीटर है। कितना है? तो छह सौ अड़तीस, अड़तीस वर्ग किलोमीटर है। ओके, हाँ, आगे देखिए प्रश्न आते हैं अठारह, अठारह नंबर प्रश्न पे। अठारह जो प्रश्न है कि बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? रेशम के लिए, सीमेंट के लिए, चमड़ा के लिए कि जूट के लिए? जो डालमिया नगर है वह सीमेंट के लिए प्रसिद्ध था। ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि बिहार का जो डालमिया नगर है वह सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न। उन्नीस जो यहाँ पे प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित है? बिहार में इसमें से कौन सा झील जो है स्थित है? अनुपम झील, सांभर झील, सुखना झील और कामा झील। तो इसमें से ए ऑप्शन ये सही हो रहा है, अनुपम झील जो है यह बिहार में स्थित है। और ये झील कहाँ पे स्थित है? तो ये कैमूर वन जीव अभ्यारण्य जहाँ पे है वहीं पर यह जो झील है यह स्थित है। कहाँ पे स्थित है? तो कैमूर में स्थित है। कैमूर जो है एक बिहार का जिला है, वहीं पर जो है ये अनुपम झील स्थित है। इस चीज को भी आपको ध्यान रखना होगा कि बिहार में सबसे बड़ी झील कौन सी है। तो बिहार में जो सबसे बड़ी झील है, बिहार में जो सबसे बड़ी झील है उस झील का नाम है कांवर झील। इसको भी याद करना होगा क्योंकि प्रश्न पूछा जाता है। बिहार में सबसे बड़ी झील कौन सी है? कांवर झील है। और एशिया की सबसे बड़ी शुद्ध जल, ए, सबसे एस, ए, बड़ी शुद्ध जल की ही झील मानी जाती है कौन सा? कांवर झील सबसे बड़ी झील है, ठीक है। और इस झील को जो कांवर झील है इस झील को कह सकते हैं पंछी बिहार का दर्जा उन्नीस सौ सतासी में बिहार सरकार के द्वारा इसको दिया गया है, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं बीस नंबर। यहाँ पे जो बीस प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित स्थानों में भारत वैगन एवं इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड कहाँ स्थित है? मधेपुरा, जमालपुर, हरनौत और मोकामा। तो यहाँ पे डी ऑप्शन ये बिल्कुल सही होगा। मोकामा जो शहर है यहाँ पे जो है ये भारत वैगन और इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड जो है मोकामा शहर में स्थित है। ओके, आगे देखिए इक्कीस नंबर प्रश्न। इक्कीस प्रश्न करे कि घनौती निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? बागमती की, कि घाघरा की, कि गंडक की, कि बूढ़ी गंडक की? घनौती। तो इसमें से डी ऑप्शन सही हो रहा है, बूढ़ी गंडक की जो है यह सहायक नदी है। कौन सी? तो घनौती। घनौती जो है उत्तर बिहार में बहने वाली बूढ़ी गंडक की सहायक नदी है। कौन सा? तो घनौती है। ओके, और बिहार की राजधानी पटना में तकरीबन अढ़ाई सौ किलोमीटर यह जो है अढ़ाई सौ किलोमीटर दूर स्थित है। ओके, इतना समझ में आ गया। आगे देखिए प्रश्न आते हैं बाईस नंबर प्रश्न।
बाईस नंबर जो प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित नहर प्रणालियों में किससे बिहार में सिंचाई होती है? निम्नलिखित नहर प्रणालियों में किससे बिहार में सिंचाई होती है? ऊपरी गंगा नहर, त्रिवेणी नहर, इसके बाद सी में दिया है शारदा नहर और इसके बाद दिया है डी में पूर्वी नहर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर साथियों जो बी हो रहा है यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है, त्रिवेणी नहर जो है यह बिहार में सिंचाई के लिए मशहूर है। ओके, और ये जो त्रिवेणी नहर का जो निर्माण है गंडक नदी पर किया गया है। इसका निर्माण कहाँ पे किया गया है? तो गंडक नदी पर किया गया है। इस चीज को भी आपको ख्याल रखना होगा। और बिहार के चंपारण जिले में सिंचाई के लिए त्रिवेणी नहर का निर्माण किया गया है। बिहार के कौन से जिले में? तो बिहार के चंपारण जिले में सिंचाई निर्माण के लिए यहाँ पे त्रिवेणी नहर पर किया गया है। ओके, इसके बाद देखिए तेईस नंबर प्रश्न पे, तेईस जो प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित भू आकृतियों में से किसके द्वारा बिहार राज्य का उत्तरी पश्चिमी भाग घिरा है? सोमेश्वर पहाड़ी श्रेणी, कैमूर पठार, नवादा पहाड़ी प्रदेश और राजगीर पहाड़ी प्रदेश। तो यहाँ पे जो ऑप्शन ए है ये सही हो रहा है, सोमेश्वर पहाड़ी श्रेणी जो है ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, क्योंकि बिहार का राज्य का जो उत्तरी पश्चिमी भाग है वह सोमेश्वर पहाड़ी क्षेत्रों से घिरा हुआ है और सोमेश्वर पहाड़ी जो है यह शिवालिका पहाड़ी का तीसरा भाग माना जाता है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं चौबीस। चौबीस जो प्रश्न है कि डगमारा जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? सोन पर, गंडक पर, बूढ़ी गंडक पर कि कोसी पर है? तो जो यहाँ पे डगमारा जो जल विद्युत परियोजना है ये जो है कोसी नदी पर स्थित है। किस पर स्थित है? तो कोसी नदी पर स्थित है। और बिहार राज्य के सुपौल जिले में जो कोसी नदी है यहाँ पर स्थित है। बिहार राज्य के कौन से जिले में कोसी नदी है? तो सुपौल, सुपौल जिले में क्या है यह स्थित है। ओके, और ये जो है एक सौ तीस दशमलव वन मेगावाट क्षमता की डगमारा जी, जी, जल विद्युत परियोजना का निर्माण होता है यहाँ पे। आगे देखिए प्रश्न आते हैं पच्चीस। यहाँ पे जो पच्चीस प्रश्न कर रहा है कि मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिलों में कौन सी मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? काली मिट्टी, नवीन जलोढ़, प्राचीन जलोढ़ और लाल मिट्टी। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी सही हो रहा है ये सही हो रहा है, नवीन जलोढ़ मिट्टी जो है ये पाई जाती है, क्योंकि नवीन जलोढ़ जो है मुख्य रूप से मुजफ्फरपुर, दरभंगा और चंपारण जिलों में पाई जाती है। छब्बीस नंबर प्रश्नों को देखिए। छब्बीस जो प्रश्न है कि तीव्र नहर किस नदी से निकलती है? गंडक से, बूढ़ी से, सोन से कि सकरी से? तो ये जो तीव्र नहर है ये गंडक से निकलती है। किससे निकलती है? तो गंडक से निकलती है। आगे देखिए सत्ताईस प्रश्न पे आते हैं। सत्ताईस जो प्रश्न करे कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुआ के पास गंगा में मिलती है? सोन, पुनपुन, सकरी और बलान।
तो इसमें से बी ऑप्शन सही हो रहा है, पुनपुन जो नदी है ये जो है फतुआ के पास गंगा नदी में मिल जाती है। आगे देखिए प्रश्न आते हैं अट्ठाईस। अट्ठाईस जो प्रश्न यहाँ पे कर है कि बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? रोहतास पठार, उत्तर पश्चिमी पहाड़िया, खड़गपुर पहाड़िया, उत्तर गंगा मैदान। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है, खड़गपुर पहाड़िया जो है ये जो है भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है। उनतीस प्रश्नों को देखिए, प्रश्न जो उनतीस है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर कोसी नदी गंगा नदी में मिल जाती है? कुसैला, वैशाली, हाजीपुर और जमालपुर। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है, कुसैला में जो है ये कोसी नदी जो है गंगा नदी में मिल जाती है। ओके, इसके बाद देखिए तीस नंबर प्रश्न पे आते हैं। तीस नंबर प्रश्न, तीस जो प्रश्न है कि विक्रमशिला डॉल्फिन अभयारण्य बिहार के किस जिला में स्थित है? भागलपुर में, पटना में, बक्सर में कि नालंदा में? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है, भागलपुर जिले में ये जो है स्थित है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभयारण्य जो है भारत के बिहार राज्य के भागलपुर जिला में स्थित है। ओके, और ये जो अभयारण्य है भागलपुर जिला में, भागलपुर जिला में सुल्तानगंज के कहलगांव तक गंगा नदी का 60 किलोमीटर तक ये जो है लंबा हिस्सा है। ओके, आगे देखिए प्रश्न आते हैं इकतीस। इकतीस जो प्रश्न है कि बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? इक्कीस, सत्रह, बारह और छह। तो याद करना होगा आपको लोग को ऑप्शन सी यहाँ पे सही है, बारह है। बिहार राज्य में गंगा के किनारे जो स्थित जिलों की जो संख्या है बारह है। अब आप लोग ध्यान से सुन लीजिएगा कि बारह जिले कौन कौन से। तो बारह बारह जिलों में से आता है सबसे पहले बक्सर, भोजपुर, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय और इसके बाद आता है मुंगेर, खगड़िया, कटिहार, भागलपुर और इसके बाद एक और बचता है लखीसराय। बारह हो गए। तो इस चीज को आप जरूर याद कीजिएगा। आगे देखिए प्रश्न आते हैं बत्तीस। बत्तीस प्रश्न कर रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य बिहार के मुंगेर जिला में स्थित है? वाल्मीकि, राजगीर अभयारण्य, भीमबंध अभयारण्य और गौतम बुद्ध अभयारण्य। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो रहा है, भीमबंध जो अभयारण्य है यह मुंगेर जिला में स्थित है, स्थित है। ओके, तैतीस प्रश्नों को देखिए। तैतीस जो प्रश्न है कि बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? भागलपुर में है कि कटिहार में है कि पटना में है कि बेगूसराय में है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ये सही हो रहा है कि गंगा नदी सबसे लंबी नदी कहाँ, सबसे लंबी कहाँ पे है? तो पटना जिले में है। ओके, आगे देखिए चौंतीस प्रश्न पे आते हैं। चौंतीस प्रश्न करें कि बिहार के किस जिले में सबसे अधिक नहर सिंचित वाला क्षेत्र है, मतलब सबसे मतलब नहर से सिंचाई करने वाला जिला इसमें से सबसे ज्यादा कौन सा है? पश्चिमी चंपारण, औरंगाबाद, रोहतास और भोजपुर। तो साथियों सबसे पहले यहाँ पे रोहतास जो है ऑप्शन में दिया है, ये सही हो रहा है, क्योंकि जो नहर जो नहर जो है पश्चिमी में भोजपुर होता है सब, इसके बाद बक्सर होता है, रोहतास आता है, और पूरब में बात की ये पश्चिम में आता है रोहतास, पश्चिम में रोहतास, भोजपुर, बक्सर होता है। और पूरब में अगर बात किया जाए तो पटना, औरंगाबाद, जहानाबाद, गया जिला जो है ये सब आते हैं। तो यहाँ पे रोहतास जो है ये बिल्कुल सही हो रहा है, ठीक है। आगे देखिए पैंतीस प्रश्न कर है कि बिहार में गन्ना उत्पादन में अग्रणी जिला कौन है? पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, गोपालगंज की पूर्वी चंपारण। तो यहाँ पे जो गन्ना उत्पादन में सबसे अग्रणी जिला कौन सा है? तो पश्चिमी चंपारण है। और पहले स्थान पर कौन सा जिला है? तो जो पहले स्थान पर, प्रथम स्थान पर जो जिला है वह है मुंगेर। इसको भी आप लोग जरूर याद कीजिएगा, पहले स्थान पर गन्ना उत्पादन में मुंगेर जिला जो है सबसे पहले है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हो रहा है पश्चिमी चंपारण बिल्कुल सही हो रहा है, ठीक है। और भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक करने वाला जो राज्य है वह है उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है। ओके, इसको भी आपको जरूर याद करना होगा कि भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक करने वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। तो साथियों आज के लिए हम लोग 35 प्रश्नों को ही लिए थे। तो ये क्लास आपको कैसा लगा आप लोग जरूर कमेंट करिएगा, और आप लोग इस चैनल पर जुड़े हैं, विजिट किए हैं, तो आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो थैंक यू आप सभी साथियों।